नमस्कार किसान भाइयों, आधुनिक युवा किसान चैनल में आपका स्वागत है। आज हम मूंग की 10 वेराइटियों में जो सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली वेराइटी है उसके विषय में बात करने वाले हैं। 10 वेराइटियों के नाम गिनवाने से कोई फ़ायदा नहीं है। उसमें जो टॉप पर जो वेराइटी है वो है शिखा 410-3, जो सबसे ज़्यादा उत्पादन इस समय दे रही है। तो हम उन 10 वेराइटी के बारे में बात न करते हुए जो फर्स्ट नंबर पर जो वेराइटी है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन देती है उसके बारे में बात करने वाले हैं, वो है शिखा। उसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम प्राप्त करने वाले हैं। अगर आप उस वेराइटी में कुछ बातों का ध्यान नहीं रखते तो आपका उत्पादन बहुत कम होगा। अगर आप उसमें कुछ बातों का अगर ध्यान रख लेते हैं, जो बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं, तो आपका जो प्रोडक्शन है वो 9 से 10 कुंटल प्रति एकड़ निकल सकता है। तो वो कौन सी बातें हैं उनको जानने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को बीच में छोड़कर ना जाएं, पूरा लास्ट तक वीडियो देखें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में हमको बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि वेराइटी, ये वेराइटी कितने दिन की है। तो ये वेराइटी 60 से 70 दिन की ये वेराइटी है। समय के हिसाब से ये कम ज़्यादा हो सकती है। अगर आप लेट बुआई करते हैं तो जल्दी इसकी कटाई होती है, अगर आप इसकी जल्दी बुआई करते हैं तो लेट वेराइटी लेट कटेगी, यानी कि 70 दिन के आसपास। तो 10 वेराइटी जो है उनमें सबसे जो आज के समय में चल रही है उनमें सबसे ज़्यादा उत्पादन यह वेराइटी दे रही है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका बुआई का समय सबसे अनुकूल क्या है। तो बुआई का जो समय है 20 फरवरी से 20 मार्च के बीच में सबसे अनुकूल इसका बुआई का समय है। बीज की मात्रा की हम बात करते हैं तो बीज की मात्रा जो है वो 12 से 13 किलोग्राम प्रति एकड़ ही रखना है। अगर आप बीज की मात्रा ज़्यादा रखते हैं तो ये वैरायटी हाइट ज़्यादा लेती है और ज़्यादा हाइट लेने की वजह से इसमें फ्लावरिंग भी कम आएगी, फल भी कम लगेगा और फसल गिरने की संभावना रहेगी और इससे आपका उत्पादन गिर जाएगा। इसलिए आप बीज की मात्रा 12 से तेरह किलो तेरह किलोग्राम प्रति एकड़ ही रखें। बुआई आप कर दें, उसके बाद में आप सबसे ज़्यादा जो है खरपतवार नाशक का विशेष ध्यान रखना होता है। अगर आपकी फसल में अगर खरपतवार हो जाती है, चारा अगर उसमें हो जाता है, तो आपका जो प्रोडक्शन है वो 25 से 30 परसेंट गिर जाता है। यानी कि अगर आपका 10 कुंटल प्रति एकड़ उत्पादन निकलता है तो उसमें सिर्फ 7 कुंटल 6 कुंटल ही रह जाएगा। इसलिए इसका विशेष ध्यान रखें। तो बुआई के तुरंत बाद आप जो है बेलर बत्तीस का छिड़काव कर सकते हैं। बेलर बत्तीस की मात्रा की बात हम करें तो 600 से 700 एम एल प्रति एकड़ उसकी मात्रा का उपयोग हमें करना है।
प्रति पंप की बात करें तो 130 एमएल के आसपास आप प्रति पंप 20 लीटर 25 लीटर का जो पंप आता है पावर स्प्रे उसमें कर सकते हैं, यानी कि 600 से 700 एमएल प्रति एकड़, तो उसमें आप स्प्रे कर सकते हैं। अगली बात करते हैं सिंचाई की। सिंचाई की बात करते हैं तो सब पहली सिंचाई आपको करना है, एक तो आपने पलेवा कर दिया है, उसके बाद में पहली सिंचाई कब करना है, जब पाँच से सात पत्ती आपके पौधे में दिखाई देने लग जाए। अगर आप जल्दी सिंचाई करेंगे तो भी नुकसान है और अगर लेट सिंचाई करेंगे तो भी नुकसान है। तो उसका जजमेंट लगाने का सबसे सही तरीका है कि जब पाँच या सात पत्ती आपके पौधे में निकल आए तब आपको पहली सिंचाई करना चाहिए। अगली सिंचाई की हम बात करें, दूसरी सिंचाई दूसरी सिंचाई आपको कब करना है, जब पौधा हल्का सा गहरा डार्क कलर का हो जाता है तब आपको दूसरी सिंचाई करना है। उससे क्या होता है कि अगर पौधे अगर थोड़ा सा स्टेज में आ जाएगा तो वो उसमें फ्लावरिंग अच्छी आएगी और कम पानी में आपका काम हो जाएगा। अगर आप जल्दी पानी दे देंगे तो फिर आपको जो एक पानी ज़्यादा देना पड़ेगा, अगर लेट देंगे तो नुकसान है। इसलिए दूसरा पानी जब वो पौधा डार्क हो जाए, जैसे कि वीडियो में आप वीडियो की शुरुआत में जो आप मूंग देख रहे थे वो स्टेज जब आ जाए, यानी कि गहरा डार्क कलर जब हो जाए, तब आपको दूसरा पानी देना है। तीसरे पानी की बात करें कि तीसरा पानी उसके बाद में जब फ्लावरिंग आ जाती है तो फ्लावरिंग पर आपको तीसरा पानी देना है। पूरा जो पौधा होता है वो फ्लावरिंग पर होता है, तो उसमें तीसरा पानी तब आपको लगाना है। और उसके बाद में जब आपका पानी पूरा तीसरा हो जाता है उसके तुरंत बाद करीबन सात आठ दिन बाद आपको चौथा पानी लगाना है। अगर आप इस तरह से सिंचाई उसमें करते हैं तो आप मैक्सिमम प्रोडक्शन निकाल सकते हैं। इससे पानी की भी बचत होगी और सही समय पर पानी देने से प्रोडक्शन अच्छा निकलेगा। तो ये हो गई सिंचाई की बात। एक बार फिर से मैं शॉर्ट में बता देता हूँ कि कब कब सिंचाई करना है। पहली सिंचाई पाँच से सात पत्ती पर, दूसरी सिंचाई डार्क गहरा कलर होने पर, तीसरी सिंचाई उसके तुरंत आठ दिन बाद फ्लावरिंग स्टेज पर, चौथी सिंचाई उसके एक और आठ दिन बाद। अगर आपके पास पानी पर्याप्त है तो आप दे सकते हैं, नहीं तो तीन पानी में भी अच्छा प्रोडक्शन निकल सकता है, लेकिन चार पानी में और ज़्यादा प्रोडक्शन आएगा। अगर तीन है तो तीन से भी काम चल जाएगा। तो ये शिखा में पानी देने का इसमें सबसे बेस्ट तरीका है, जो कि पी डी एम एक सौ उनचालीस में अगर पी डी एम एक सौ उनचालीस में जैसा हम हम पानी देते हैं वैसा अगर इसमें हम पानी देते हैं तो इसका प्रोडक्शन गिर जाता है, क्योंकि पी डी एम एक सौ उनचालीस थोड़ी जल्दी वेराइटी है। उसके हिसाब से अगर इसमें जल्दी जल्दी पानी देंगे तो फिर आपको बाद में और ज़्यादा पानी देना पड़ेगा, और अगर आप बाद में पानी देने से अगर चूक जाते हैं या लेट देते हैं या नहीं देते हैं तो इसका प्रोडक्शन गिर जाएगा। इसलिए फिर ये वैरायटी अच्छा प्रोडक्शन नहीं दे पाएगी। तो ये सिंचाई पर आपको इसमें विशेष ये बातें ध्यान रखनी है, तो आपका अच्छा प्रोडक्शन आएगा।
इसके बीच में आप समय समय पर कीटनाशक का भी स्प्रे करते रहें। जब फसल में आप निगरानी करते रहें, जब इल्ली आपको दिखाई दे तब आप उसमें कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। पिछली बार जैसे कि हम बात करें कि मारू का इल्ली का बहुत ज़्यादा मूंग पर अटैक हुआ था और उसकी वजह से प्रोडक्शन काफ़ी गिर गया था, क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा डैमेज किया था और वो इल्ली की खासियत ये थी कि वो फूल के अंदर होती है तो वहाँ पर दवा का बहुत कम असर होता है। तो आप समय समय पर उसको देखते रहें कि आपकी फसल में ईल तो नहीं लगी है, ईल लगी है तो उसमें आप कीटनाशक का स्प्रे करते रहें। तीन से चार कम से कम स्प्रे आपको करना पड़ेगा, तब जाकर इल्ली को, इल्ली का आप रोकथाम कर सकते हैं। और इस मूंग की फसल पर इस बार हम सीरीज चलाने वाले हैं, जिसमें बुआई से लेकर कटाई तक जहाँ जहाँ भी अपडेट की आवश्यकता होगी, जहाँ जहाँ भी हमको ऐसा लगेगा कि यहाँ पर वीडियो बनाना चाहिए, किसान भाई तक जानकारी पहुँचाना चाहिए, वहाँ पर हम वीडियो बनाएंगे। इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और हम समय समय पर उसका वीडियो बनाते रहेंगे और किसान भाई तक पहुँचाते रहेंगे कि कब आपको क्या करना है। जब हम पानी देंगे या जब हम उसमें किसी भी प्रकार की स्प्रे करेंगे कीटनाशक या कोई सा टॉनिक या कोई सा लिक्विड खाद, कुछ भी अगर उसमें हम अपडेट करते हैं तो उसमें हम ज़रूर ऐसा वीडियो बनाएंगे। तो लास्ट ईयर आप देख सकते हैं मारू का इल्ली ने जो अटैक किया था उसकी वजह से प्रोडक्शन बहुत कम आया था। इस प्रकार से ये उसमें जाले बनाकर इल्ली उसके अंदर रहती है, उसकी वजह से प्रोडक्शन बहुत कम आया था। छः से सात कुंटल प्रति एकड़ इसका प्रोडक्शन निकला था। हमने इसका मैक्सिमम प्रोडक्शन इस वेराइटी का नौ से दस कुंटल प्रति एकड़ निकाला है। तो इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो इसमें एक बढ़िया प्रोडक्शन निकल सकता है। उस इल्ली की वजह से ऊपर ऊपर फूल जो है वो डैमेज हो गए थे। डैमेज क्या, वो तो पूरे ख़राब ही कर दिए थे उसने, इसलिए प्रोडक्शन कम आया था। तो इस वेराइटी के बराबर दूसरी कोई सी वेराइटी प्रोडक्शन नहीं दे सकती। सबसे ज़्यादा इसमें पोटेंशियल है, लेकिन आपको बीज की जो मात्रा है उस पर विशेष ध्यान रखना है। उस पर आप ज़्यादा अगर बुआई कर देते हैं तो आपका प्रोडक्शन गिर जाएगा। तो ये सब बातें थी आज के इस वीडियो में। एक बार शॉर्ट में फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या-क्या करना है। सबसे पहले इस वेराइटी की बुआई आपको करनी है। बीज की मात्रा बारह तेरह किलोग्राम प्रति एकड़। बुआई का समय बीस फरवरी से बीस मार्च। उसके बुआई के तुरंत बाद आपको सूखे में ही छः सौ से सात सौ एम एल प्रति लीटर, छः सौ से सात सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से बेलर बत्तीस का स्प्रे करना है। उसके बाद में आपको पलेवा करना है, यानी कि सिंचाई करना। पहले पानी की हम बात करें तो पाँच से सात पत्ती की जब हो जाती है तब पहला पानी आपको लगाना है। दूसरा पानी जब पौधा डार्क गहरा कलर उसमें हो जाता है तब आपको दूसरी सिंचाई करना है। तीसरी सिंचाई उसके ठीक आठ दिन बाद जब फ्लावरिंग स्टेज पौधे में आपकी दिखाई देती है उसको तुरंत बात करना है। और आपके पास अगर एक पानी और देने की गुंजाइश है तो आप उसके आठ दिन बाद एक और पानी दे सकते हैं। तो ये पानी देने का सबसे बेस्ट तरीका है, जिससे मैक्सिमम प्रोडक्शन आप निकाल सकते हैं। अगली बात, समय समय पर कीटनाशक उपयोग करते रहें। हमारी जो सीरीज़ इस पर आने वाली है उसको सारे वीडियो आप शुरू से अंत तक देखें। और प्रोडक्शन की इसकी बात करें तो मैंने आपको बता ही दिया है, समय इसका साठ से सत्तर दिन है। प्रोडक्शन नौ से दस कुंटल प्रति एकड़ है। लास्ट तीन ईयर से हम इसकी बुआई कर रहे हैं, जिसमें हमने मैक्सिमम नौ से दस कुंटल प्रति एकड़ इसका उत्पादन निकाला है। और अगली हम इसमें बात करें तो अगर आपके पास पानी कम है तो भी आप इसकी बुआई कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको पानी रोक कर इसमें देना पड़ेगा। यानी कि आप दूसरा पानी सीधे फ्लावरिंग स्टेज पर देंगे तो भी आपका पाँच से सात कुंटल प्रति एकड़ इसका उत्पादन निकल सकता है। अगर आपके पास कम पानी है तो आप ऐसा उसमें कर सकते हैं कि जो आपका दूसरा पानी है वो आप सीधा एक पानी जब छोटी अवस्था होती है तब दे, और दूसरा पानी सीधा आप जब अच्छी इसमें फ्लावरिंग दिखने लग जाए, पूरी फ्लावरिंग पर ही आने लग जाए, तब इसमें सीधा आप पानी देंगे तो भी पाँच से सात कुंटल निकल ये वेराइटी आपको प्रोडक्शन दे सकती है। इसमें एक बात हम करना भूल गए हैं, वो बात भी कर लेते हैं। वो बात है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता इस वेराइटी की बहुत ज़्यादा है। येलो रस्ट, पीला मोज़ेक, भभूतिया, इस तरह की शिकायत इसमें देखने को नहीं मिलती है, जो कि पी डी एम एक सौ उनचालीस वेराइटी में पीला मोज़ेक और भभूतिया देखने की जो समस्या है, भभूतिया की जो समस्या है वो ज़्यादा दिखाई देती है। लेकिन ये वेराइटी इन बीमारियों के प्रति सहनशील है। पीला मोज़ेक इसमें नहीं लगता है, भभूतिया भी नहीं लगता है, तो ये वेराइटी इन बीमारियों के प्रति सहनशील है। इसलिए आपकी जो है दवाई का जो स्प्रे करने का बेमतलब का जो खर्च लगता है अन्य वेराइटी में, जैसे पी डी एम एक सौ उनचालीस में, वो दवाई का आपका पैसा इसमें बचेगा, क्योंकि वो शिकायत इसमें देखने को नहीं मिलती है। ये पिछली बार इसका स्प्रे हमने किया था मारू का इल्ली पर, और ये इसका आप देख सकते हैं प्रोडक्शन, ये हमारा हमने निकालने के बाद इसका ऐसा प्रोडक्शन निकाला, छः से सात कुंटल प्रति एकड़ निकला इसका। वजह मारू का इल्ली ने ऊपर बहुत डैमेज कर दिया था, इसलिए इसका हम ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं निकाल पाए। लेकिन इस बार हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर दिखाएंगे कि मैक्सिमम हम कितना प्रोडक्शन इसका निकाल सकते हैं।
तो ये सब बातें थी आज के इस वीडियो में। कैसा वीडियो आपको लगा है आप कमेंट में हमको ज़रूर बताएँ। अगर अच्छा लगा है तो भी, अगर अच्छा नहीं लगा तो भी आप बिल्कुल वीडियो में बता सकते हैं। आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट कर दें, और कुछ शिखा वेराइटी के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमसे जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अन्य किसान भाई तक भी ये जानकारी पहुंचाते रहें, ताकि वो किसान भाई जो अपना परिचित है वो भी एक अच्छा प्रोडक्शन ले सके, उसको भी वेराइटी के बारे में पता हो जाए कि कौन सी वेराइटी ज़्यादा प्रोडक्शन देती है और किस तरीके से खेती करने पर ज़्यादा प्रोडक्शन वो दे सकती है। ये वेराइटी अच्छा प्रोडक्शन देती है, लेकिन आपको इसमें जो मैंने बातें बताई है उसका विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो ये वेराइटी पी डी एम एक सौ उनचालीस से भी कम प्रोडक्शन देगी। फिर आप कहेंगे कि ये वेराइटी तो उससे भी ज़्यादा ख़राब निकली। इसलिए आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जो मैंने तरीका बताया है वैसे ही आप इसमें सिंचाई करें तो ये बढ़िया प्रोडक्शन दे सकती है, अन्यथा इसका प्रोडक्शन कम भी आ सकता है अन्य वैरायटियों के मुकाबले। इसमें बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन देने का पोटेंशियल है, इसलिए इन सब बातों का आप विशेष ध्यान रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।